तो हेलो फ्रेंज मैं हूँ आटी के रिए विलकम तू माई यूटीब चलार और आज हम बात केने वाले हैं इंडिया की टॉप बेस्ट इलेक्रिक कार्व कर बारे में तो चलिए हम अपने वीडियो में आगे बढ़ता है लाइट्स बिगें नंबर 5 पे आने वाली गाड़ी का नाम है महिंदरा ई विरिटो जिसका प्राइज 10.15 लेक्स से सुरू होकर 10.49 लेक्ट की ये गाड़ी आ जाती है और इस गाड़ी को फुल चार्ज होने में 11 घंटे और 30 मिनिट का टाइम लगता है और ये गाड़ी एक बार फुल चार्ज ह सुरू होकर 23.97 लेक्ट की ये गाड़ी आ जाती है और इस गाड़ी में हमें 39.2 क्लोवर टावर की बैटरी मिल जाती है जिसको चार्ज होनों में 6 आवर्स का टाइम लगता है और इस गाड़ी को एक बार फुल चार्ज हो जाने के बाद ये 452 किलोमेटर्स तक चल सकती है इस गाड़ी में हमें 13 किलोवर्ट की वर्स पावर मिल जाती है और इसमें हमें 21.5 किलोवर्ट आवर की लीथियम आयन बैटरी मिल जाती है और सेकेंड नमबर पे आने वाले गाड़ी का नाम है MG ZS EV जिसका प्राइज सुरू होता है 21 लेक से सुरू होकर 24.2 लेक तक की ये गाड़ी आ जाती है इसमें हमें 44.5 किलोवर्ट आवर की बैटरी मिल जाती है जिसको एक बार फुल चार्ज करने पर ये 419 किलोमेटर्स तक चल सकती है तो फ्रेंज इंडिया की बेस्ट इलेक्टरिक कार है टाटा नेक्सोन EV जिसका प्राइज 14 लेक से सुरू होकर 16.4 लेक तक की ये गाड़ी आ जाती है जिसमें हमें 13.2 किलोवर्ट आवर की बैटरी मिल जाती है जिसको एक बार फुल चार्ज करने के बाद ये 312 किलोमेटर तक चल सकती है और इसमें हमें 95 किलो वाट की होर्श पावर मिल जाती है और इसमें हमें one speed automatic transmission भी मिल जाता है तो फ्रेंज ये विडिया आपको कैसे लगी है हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा और अग instructor आपको पसंद आये तो इस वीडियो का लाइक कीजे, Share किजिए और हमारे चनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार